नमस्कार, Market Samvad में आपका स्वागत है। बहुत लोगों की चाहत होती है, बहुत लोगों की ख्वाहिश होती है, बहुत लोगों की इच्छा होती है कि उत्तर प्रदेश के झांसी के कुछ ऐतिहासिक स्थल देखने को मिलें। Market Samvad आपको यह पूरे नज़ारे दिखाता है और यह हम आपको आज जो चीज़ें दिखाने जा रहे हैं, झांसी के दो प्रमुख चौराहे जो काफ़ी पुराने हैं और काफ़ी फेमस हैं। ये नज़ारा आप देख रहे हैं उत्तर प्रदेश के झांसी का हृदय स्थल कहे जाने वाला इलाइट का चौराहा। जी हाँ, ये इलाइट चौराहा है। पहले, आज से कई सालों पहले यह एक छोटे से स्वरूप में था, आज काफ़ी व्यापक बड़े स्वरूप में आ गया है, क्योंकि स्मार्ट सिटी में शामिल होने के बाद पहले ही इस चौराहे को काफ़ी व्यापक स्वरूप दिया जा चुका है। चारों तरफ चौड़ी चौड़ी सड़कें हैं, बड़े बड़े व्यावसायिक कॉम्प्लेक्स बन चुके हैं और यहाँ से शहर, सीपरी, सदर, मऊरानीपुर, ललितपुर, ग्वालियर से लेकर शिवपुरी और अन्य जगह जाने के लिए रास्ते हैं। यानी यहाँ पहुँचने के बाद यदि आप स्टेशन से इलाइट पहुँच जाते हैं तो यहाँ से बस स्टैंड से लेकर आप कहीं भी किसी भी जगह के लिए वाहन तलाश सकते हैं और अंदर शहर में जाने के लिए अन्य रास्ते जो यहाँ से निकलते हैं उनमें जा सकते हैं। यहाँ हर प्रकार के साधन मिल जाएंगे। यहाँ बीच चौराहे पर जवाहरलाल नेहरू जी की प्रतिमा लगी हुई है और इसके ठीक सामने इलाइट टाकीज है, जिसके नाम पर इस चौराहे को इलाइट चौराहा कहा जाता है। ये देख सकते हैं आप, इतनी खूबसूरत है झांसी। और यहाँ ट्रैफिक की व्यवस्था अब बहुत अच्छी हो गई है, क्योंकि चारों तरफ से एक साथ ट्रैफिक नहीं खुलता है, एक एक रास्ते से ट्रैफिक खोला जाता है, जिसके चलते यातायात यहाँ पर कभी बाधित नहीं होता है। और यातायात विभाग की ओर से चारों मार्गों पर सुरक्षाकर्मी, यातायात कर्मी, होमगार्ड तैनात किए जाते हैं। हम आपको ये लाइट चौराहे का यह खूबसूरत नज़ारा, आधुनिक नज़ारा दिखा रहे हैं। आपके जहन में कभी अगर आपने देखा हो तो पुराना नज़ारा आपको याद आ सकता है मस्तिष्क पर, क्योंकि अब आज के समय में यह चौराहा काफ़ी बदल चुका है। यहाँ की हलचल तेज हो गई है। हालांकि यहाँ पर होर्डिंग आज जो लगी नजर आ रही होंगी आपको, वो नगर विधायक रवि शर्मा के जन्मदिन के उपलक्ष्य में लगाई गई हैं। वैसे यहाँ पर होर्डिंग कम लगती हैं या किसी अतिथि वीआईपी के आगमन के समय ही यहाँ पर होर्डिंग लगाने का इजाज़त दी जाती है। वैसे नगर निगम यहाँ, प्रशासन यहाँ होर्डिंग लगाने की अनुमति नहीं देता है। हम आपको इसके साथ में ही एक और पुराना चौराहा दिखाते हैं, जिसके बारे में भी आप जानते होंगे और आपने सुना होगा, देखा होगा। और यदि आप उत्तर प्रदेश से झांसी के कहीं बाहर के रहने वाले हैं तो आप बताएँ, ये वो चौराहा है जिसको झांसी का बीकेडी चौराहा कहा जाता है। सदियों पुराना यह चौराहा है। यहाँ पर बुंदेलखंड डिग्री कॉलेज है। इस डिग्री कॉलेज के नाम पर ही इस चौराहे को बीकेडी चौराहा कहा जाता है। यह भी आधुनिक दौर में अब काफ़ी सज संवर गया है और यहाँ आसपास काफ़ी बड़े बड़े व्यावसायिक कॉम्प्लेक्स, व्यावसायिक गतिविधियाँ संचालित होने लगी हैं। यहाँ से भी आप चारों तरफ के लिए साधन तलाश सकते हैं। शिवपुरी ग्वालियर रूट के जाने के लिए, सीपरी बाजार जाने के लिए, शहर जाने के लिए, इलाइट जाने के लिए यहाँ से आपको रास्ता मिल जाएगा। इसके अलावा आपको एक बात और बता दें, यहाँ बीकेडी के आसपास अब शाम के समय काफ़ी अच्छा माहौल होने लगा है, क्योंकि यहाँ पर फुटपाथ किनारे कई सारे जो आजकल के लोग मोमोज और अन्य प्रकार के चाट और पकवान के लिए यहाँ पहुँचते हैं। कई सारी यहाँ पर स्टॉल खुल गई हैं, चाय सुट्टा नाम से एक दुकान भी खुल गई है और कई सारे स्नैक्स की दुकानें यहाँ पर खुल गई हैं। तो शाम के समय यहाँ बहुत अच्छा नज़ारा हो जाता है। चाट की दुकानें हैं, बीकेडी चौराहा अब धीरे धीरे खाने वालों के लिए बहुत लोकप्रिय होता जा रहा है, क्योंकि यहाँ पर कई सारी सुविधाएं विकसित हो गई हैं और नगर निगम के द्वारा यहाँ चौराहे के चारों तरफ वर्टिकल गार्डन भी लगाए गए हैं ताकि यहाँ का पर्यावरण संतुलन रहे। यह चौराहा काफ़ी बड़ा हो गया है, पहले यह छोटे स्वरूप में था लेकिन अब काफ़ी विकसित और बड़े स्वरूप में हो गया है। पर्व पर यहाँ चारों तरफ रंगीन रोशनी की जाती है। आसपास का नज़ारा बेहद खूबसूरत है। यहाँ भी यातायात के लिए आपको हर पल यातायात कर्मी, होमगार्ड बाकायदा तैनात मिलेंगे। और अब आपको बता दें कि लगभग शहर के सभी प्रमुख चौराहों पर सीसी कैमरे लगा दिए गए हैं, इसलिए लोग यातायात नियमों का अब काफ़ी पालन करने लगे हैं। तो हमने आपको झांसी के दो फेमस चौराहे दिखाए हैं जो आधुनिक दौर में अब कैसे हो गए हैं, ये आपने देखा, और आज इनकी स्थिति कैसी है ये आपने देखा। हम आपको जल्द दूसरी जगह।